प्यारे बच्चों, आज मैं आप लोगों को Class 7 वसंत भाग-2 का पाठ papa kho gaye, इसका मैं फुल एक्सप्लेनेशन करने जा रही हूँ। और इससे पहले बच्चों मैं Class 7 वसंत और Class 7 बाल महाभारत का सारा वीडियो बना चुकी हूँ। उन सबको देखने के लिए आप ऊपर दिए गए आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं, या नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं, या प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और बच्चों, आप मुझे इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो पाठ शुरू करते हैं, papa kho gaye. तो इस पाठ में सजीव और निर्जीव पात्रों के माध्यम से दिखाया गया है कि हमारे समाज में कुछ असामाजिक तत्व, मतलब दुष्ट व्यक्ति हमारे समाज में ऐसे हैं जो गलत विचार के व्यक्ति हैं। वह किस तरह से नन्हे छोटे बच्चों को उठाकर ले जाते हैं और उनसे मनचाहा काम करवाकर पैसे कमाते हैं। इस पाठ में निर्जीव चीज जैसे बिजली का खंभा, पेड़, लेटर बॉक्स, पोस्टर में छपी हुई महिला, इन सबको बोलते हुए दिखाया गया है। बहुत ही सुंदर ढंग से सभी निर्जीव और सजीव जैसे कौवे आपस में बात करते हैं और एक छोटी सी बच्ची जिसको एक दुष्ट व्यक्ति रात के सन्नाटे में उसके घर से चुरा कर ले आया है, उसको पेड़, खंभा, लेटर बॉक्स और कौवा सभी मिलकर बचा लेते हैं और उसके माता-पिता को सौंपने के लिए प्रयास करते हैं। तो आइए बच्चों, पाठ शुरू करते हैं, papa kho gaye. इसमें देखिए पात्र कितने हैं। बिजली का खंभा है, पेड़ है, लेटर, लेटर बॉक्स, कौवा, नाचने वाली लड़की, आदमी। तो इस तरह से इसमें है। और यह नाटक के जैसा है, कभी आप लोग देखे होंगे किस तरह से नाटक में देखते होंगे रंगमंच पर किस तरह से दिखाया जाता है। तो इसी तरह से इसमें दिखाया गया है। एक सड़क है और रात का समय है, समुद्र के सामने फुटपाथ, वहीं पर एक बिजली का खंभा है, एक पेड़, एक लेटर बॉक्स है। दूसरी ओर धीमे प्रकाश में एक सिनेमा का पोस्टर है। पोस्टर पर नाचने वाली भंगिमा में, मतलब जिस तरह से नाचती है कोई, उस तरह से दिखाया गया है कि उसी तरह से एक्टिंग करते हुए एक औरत खड़ी है। समुद्र से सनसनाती हवा का बहाव हो रहा है। दूर कहीं कुत्तों के भौंकने की आवाज़ आ रही है। तो रात का समय है, रात में कुत्ते भौंकते हैं, तो यह भी देख, दिखाया गया है। अब देखिए शुरू हो गया है खंभा। अब खंभा क्या बोलता है, जम्हाई रोकते हुए, जैसे कि नींद आती है ना, तो हम लोग क्या करते हैं, नींद आती है तो ऐसा आलस जैसे लगता है थोड़ा, तो हम लोग जम्हाई लेते हैं। तो उसी तरह से खंभा जो है जम्हाई को रोकते हुए, राम राम बहुत रात हो गई, पेड़ बोल रहा है। आजकल की रातें कैसी है, जल्दी बीतने में ही नहीं आती।
मतलब आजकल की रातें बड़ी है, जल्दी बीतती ही नहीं है। अब खंभा बोल रहा है, दिन तो कैसे न कैसे हड़बड़ी में बीत जाता है। तो पेड़ बोल रहा है, लेकिन रात को बड़ी बोरियत होती है। अब खंभा बोल रहा है, तब भी बरसात की रातों से तो ये रातें कहीं अच्छी है। पेड़ राजा, बरसात की रातों में तो रात भर भींगते रहो, बादलों से आने वाले पानी को की मार खाते रहो, तेज हवाओं में भी बल्ब को कसकर पकड़े बराबर एक टांग पर खड़े रहो, बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। उस वक्त लगता है इससे तो अच्छा था ना होता। बिजली के खंभे का जन्म, बल्ब फेंक, तब दूर कहीं भाग जाने का जी होता है। तो यहाँ खंभा जो है किस तरह से मेहनत करता है, किस तरह से बरसात की रातों में खड़ा रहता है और वहाँ जो है बल्ब को कसकर पकड़े रहता है। तो अपना वो जो है कष्ट बता रहा है कि मैं इस तरह से रात में बरसात होती है तो मैं इस तरह से कष्ट में खड़ा रहता हूँ। अब देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं लेटर बॉक्स, पेड़ है, कौवा है, बिजली का खंभा है और नाचने की भंगिमा में एक पोस्टर लगा हुआ है। तो यह सब आपस में ये लोग बातें कर रहे हैं। तो आप देख सकते हैं किस तरह से है। अब पेड़ देखिए बोल रहा है, मुझ पर भी एक रात आसमान की गड़गड़ाती बिजली आकर पड़ी थी। अरे बाप रे, वो बिजली थी या आफत, याद आते ही अब भी दिल धक धक करने लगता है। और बिजली जहाँ गिरी थी वहाँ खड्डा कितना गहरा पड़ गया था। खंबे महाराज, अब जब कभी बारिश होती है तो मुझे उस रात की याद हो आती है, अंग थर थर कांपने लगता है। तो देखिए पेड़ अपना कष्ट बता रहा है कि एक दिन क्या, एक रात क्या हुआ था, गड़गड़ाती हुई बारिश हो रही थी। तो बारिश जब होती है तो क्या होता है बच्चों, बिजली चमकती है। और अचानक से क्या हुआ, जो है बिजली पर जो है पेड़ गिर गया था। हाँ, दिल धक धक करने लगा और बिजली जहाँ गिरी वहाँ गड्ढा कितना बड़ा था। खंभे महाराज, अब भी कहीं बारिश होती तो मतलब यह यहाँ पर पेड़ अपना कष्ट बता रहा है कि एक रात बहुत गड़गड़ाती हुई बारिश हुई थी, बिजली चमक रहा था और बिजली जो है क्या हुआ था, जहाँ पर बिजली गिरी थी वहाँ पर गड्ढा हो गया था। तो अपना कष्ट बता रहा है कि उस रात की हमें याद जब आती है तो दिल धक धक करने लगता है, मतलब मुझे बहुत डर लगने लगता है। तो पेड़ अपना दुख बता रहा है। अब देखिए खंभा क्या बोल रहा है। खंभा कह रहा है, मेरी तबीयत ही लोहे की है जो बीमार नहीं पड़ता, वरना कोई भी इस तरह बारिश ठंडी धूप में खड़ा रहे तो जरूर बीमार पड़ जाए। अब खंभा बोल रहा है, क्योंकि खंभा जो होता है लोहे का होता है, तो बोल रहा है कि मैं तो लोहे का बना हूँ इसलिए मैं बीमार नहीं पड़ता हूँ, मेरी तबीयत खराब नहीं होती है, नहीं तो जितना मैं कष्ट सहता हूँ इतना तो कोई भी नहीं कष्ट सहता और वो बीमार हो जाता, क्योंकि चाहे तेज बारिश हो या ठंड का मौसम हो या धूप हो, मुझे हमेशा खड़ा ही रहना पड़ता है। पड़ जाएगा या नहीं, मतलब कोई अगर इस तरह से खड़ा रहे तो बीमार पड़ जाएगा। कितने दिन बीत गए, कितनी रातें, लेकिन मैं बराबर इसी तरह खड़ा हूँ, लंबी ठंडी सांस छोड़कर। अब वो कह रहा है कि कितने दिनों से मैं इसी तरह से खड़ा हूँ और लंबी सांस, ठंडी सांस छोड़ता है। छः चु, चुंगी की यह नौकरी भी कोई नौकरी है। अब देखिए पेड़ क्या कह रहा है। पेड़ कह रहा है अपने पत्तों का कोट पहनकर मुझे सर्दी, बारिश या धूप में उतनी तकलीफ नहीं होती, तो भी तुमसे बहुत पहले का खड़ा हूँ मैं यहाँ, यहीं मेरा जन्म हुआ इसी जगह। तो यहाँ पेड़ भी अपना कष्ट बता रहा है कि देखो तुम तो अपना कष्ट कह रहा है कि मैं दिन रात खड़ा रहता हूँ, लेकिन भले ही मैं पत्तों का कोट पहनता हूँ, सर्दी हो, बारिश हो या धूप में, उतनी तकलीफ मुझे नहीं होती, लेकिन मैं तुमसे पहले से ख, मैं खड़ा हूँ। यह नहीं है कि मैं, तुम तो बाद में आए हो, मैं तो काफ़ी समय से खड़ा हूँ और यही मेरा जन्म हुआ है इसी जगह। तब सब कुछ कितना अलग था यहाँ, वहाँ के वे सब ऊंचे ऊंचे घर नहीं थे तब, यह सड़क भी नहीं थी। तो बता रहा है, ये पेड़ बता रहा है कि देखो उस समय क्या था, ऊंची ऊंची सड़क नहीं थी और ऊंचे ऊंचे घर भी, हाँ ऊंचे ऊंचे घर भी नहीं थी, सड़क भी नहीं थे, और वह सिनेमा का बड़ा सा पोस्टर, उसमें नाचने वाली औरत भी तब नहीं थी। तो यह जो वहाँ पर पोस्टर लगाया गया है, तो पेड़ बोल रहा है कि उस समय पोस्टर भी नहीं लगा हुआ था, सिर्फ सामने का यह समुद्र था। बहुत अकेलापन महसूस होता था। तुम्हें जब यहाँ लाकर खड़ा किया गया तो सोचा चलो कोई साथी तो मिल गया, इतना ही सही, लेकिन वो भी कहाँ, तुम शुरू शुरू में मुझसे बोलने को तैयार नहीं थे। मैंने बहुत बार कोशिश की, पर तुम्हारी अकड़ जहाँ थी वहीं कायम। बाद में मैंने भी सोच लिया, इसकी नाक इतनी ऊंची है तो रहने दो। मैंने भी कभी आवाज़ नहीं लगाई। हाँ, अपना भी स्वभाव जरा ऐसा ही है। तो देखिए अब पेड़ अपना कष्ट बता रहा है कि <clears throat> क्या हुआ था, तुम्हारा पेड़ कह रहा है खंबा से कि तुमसे भी पहले से मैं हूँ और यहाँ पर मुझे बहुत कुछ सहना पड़ा, क्योंकि उस समय जो है ऊंचे ऊंचे घर नहीं थे, अब तो बहुत ऊंचा ऊंचा घर बन गया है। और यह जो नाचने वाली औरत का पोस्टर है वह भी देखो अभी लगा है। पहले तो मुझे बहुत अकेलापन महसूस होता था और शुरू शुरू में जो तुम हो मुझसे बातचीत भी नहीं करते थे, तुम घमंड में रहते थे। लेकिन क्या हुआ, धीरे धीरे जो मैं ऐसे ही रहने लगा, तुमको आवाज़ नहीं लगाया क्योंकि मेरा भी स्वभाव ऐसा है। अब खंभा कह रहा है, और एक दिन जब आंधी पानी में मैं, मैं बिल्कुल तुम्हारे ऊपर ही आ पड़ा। तो एक दिन क्या हुआ, आंधी आई थी, तो क्या होता है बच्चों, जब आंधी आती है, बारिश आती है, तो पोल जो होता होता है, बिजली का खंभा जो होता है, अचानक से गिर जाता है। तो एक दिन ऐसा ही हुआ, आंधी पानी में क्या हुआ, खंभा जो है पेड़ के ऊपर गिर गया। अब पेड़ कह रहा है, बाप रे कैसा था वो आंधी पानी का तूफान। अब अब बता रहा है, पेड़ बता रहा है कि बहुत ही भयंकर आंधी पानी था। खंभा कह रहा है तुम खड़े थे इसलिए मैं कुछ संभल गया, हाँ तुमने मुझ मुझे ऊपर का ऊपर झेल लिया, वह अच्छा हुआ, चाहे तुम खुद काफ़ी जख्मी हो गए, बाद में मेरा गुरूर भी झड़ गया और अपनी दोस्ती हो गई। तो खंभा बता रहा है कि तुम खड़े थे, पेड़ को कह रहा है, इसलिए मैं कुछ संभल गया, मतलब तुम अगर नहीं रहती रहता यहाँ रहती तो क्या होता, मैं ज़मीन पर गिर जाता, लेकिन इतना तो हुआ कम से कम तुम मुझको संभाल ली। और <clears throat> क्या हुआ, चाहे तुम खुद काफ़ी जख्मी हो गए, मतलब क्या हुआ, पेड़ पर जब खंभा गिरा तो पेड़ में से बहुत सारे पत्ते गिर गए होंगे, बहुत सारे टहनियाँ टूट गई होगी, इसलिए खंभा कह रहा है पेड़ से कि मैं तो जख्मी हो गया, लेकिन मेरे अंदर जो गुरूर <clears throat> गरूर था, मतलब मेरे अंदर जो घमंड था वह खत्म हो गया, क्योंकि तुम हमको सहारा दी और तुमसे मेरी दोस्ती हो गई। अब पेड़ कह रहा है, हम्म हवा आज भी बहुत है। दोनों चुप हो गए। हवा की आवाज़, कुत्ते का भौंकना, पोस्टर पर बनी नाचने वाली औरत टेढ़ी हो जाती है। अब क्या होता है, हवा चल रही थी तो पोस्टर जो वहाँ सटा हुआ था वह टेढ़ा मेढ़ा हो जाता था और कुत्ते के भौंकने की आवाज़ आ रही थी, हवा भी चल रही थी, उसके घुंघरू बजते हैं, वह फिर पहले की तरह स्थिर हो जाती है। लेटर बॉक्स किसी दोहे का एक चरण गुनगुनाता है और रुक जाता है। अब कौवा बोलता है पेड़ के पीछे से झांक कर, कौन कौन है जो रात के वक्त इतनी मीठी आवाज़ें लगाकर मेरी नींद खराब करता है, जरा भर चैन नहीं इन्हें। अब कौवा बोल रहा है पीछे झांक कर, काव काव करने लगा। अब देखिए, अब लेटर बॉक्स बोल रहा है, हूँ मीठी आवाज़ में नहीं गाए तो क्या इस कौए जैसी कर्कश काव काव करे। कहता है जरा भर भी चैन नहीं। पेट में हाथ डालकर एक पत्र निकालता है और धीरे से जीभ से को लगाकर खोलता है। अब लेटर बॉक्स देखिए क्या करता है, उसमें बहुत सारे लेटर पड़े हुए हैं, तो क्या करता है उसमें अपने जो बॉक्स में लेटर है तो उसको कहा गया है कि पेट के अंदर लेटर है, तो क्या करता है उसमें से लेटर निकालता है और एक एक जीभ से उसको लगाकर खोलता है, उसमें से कागज़ निकालकर रोशनी में पढ़ने लगता है। या किसकी चिट्ठी आकर पड़ी है हेडमास्टर, ठीक क्या कहता है, श्रीमान युत गोविंद राव जी, ऊ ऊ आपका लड़का परीक्षित पढ़ाई में काफ़ी कमज़ोर है, क्लास में उसका ध्यान पढ़ाई में बिल्कुल नहीं रहता है, इसकी बजाय उसे क्लास से गायब रहकर बंटे खेलना ज़्यादा अच्छा लगता है।
आप एक बार खुद आकर मुझसे मिलिए। परीक्षित के पापा हेडमास्टर से मिल भी लेंगे तो क्या हो जाएगा? स्कूल में बच्चे पढ़े नहीं, क्लास से गायब रहकर बंटे खेलते रहे, इसका क्या मतलब? फीस के पैसे क्या फोकट में आते हैं? सभी पापा लोग ऑफिस में इतना काम करते हैं तब कहीं जाकर मिलते हैं पैसे। उन्हें ये बच्चे फोकट में के समझे आखिर क्यों? छे, मुझे हेडमास्टर होना चाहिए था। इस परीक्षित के होश तब मैं अच्छी तरह ठिकाना लगाता। वह पत्र रखकर रखकर दूसरा निकालता है। तो देखिए लेटर बॉक्स क्या कर रहा है, एक पत्र पढ़ रहा है, उसमें बच्चे पढ़ाई नहीं कर रहे हैं, वो जो है बंटे खेलते हैं, तो इस तरह से उसमें लिखा गया है। तो सारे चीज़ को क्या करते हैं, लेटर बॉक्स पढ़ लेता है। अब खंभा क्या कहता है, क्यों लाल ताऊ आज किस किस के पत्र चोरी चोरी पढ़ते रहे? तो खंभा कह रहा है, किसको कह रहा है, लेटर बॉक्स को, कि आप चोरी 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 जो है पत्र पढ़ रहे हो। लाल ताऊ मतलब क्या होता है, लेटर बॉक्स लाल कलर का होता है ना, इसीलिए उसको लाल ताऊ बोला। अब लेटर बॉक्स आश्चर्य से, चोरी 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 किस लिए? सभी चिट्ठियां मेरे ही तो कब्जे में होती है, अच्छी तरह रोज रोज पढ़ता हूँ। अब लेटर बॉक्स कह रहा है कि चाहे जितनी भी चिट्ठियां आती है मेरे ही कब्जे में, मेरे ही पास तो रहती है, तो मैं रोज रोज उसको पढ़ता हूँ। पेड़ कह रहा है कब्जे में होने का मतलब यह तो नहीं लाल ताऊ कि लोगों की चिट्ठियां फाड़ फाड़ कर पढ़ते रहो, पोस्टर को पता चल गया तो, पोस्ट मास्टर को पता चल गया तो। तो देखिए लेटर बॉक्स क्या कह रहा है, चलता है पता तो चल जाने दो, मेरी तरह यहाँ रात दिन बैठकर दिखाएं तब पता चले। परसों वह पोस्टमैन मेरे पेट में से चिट्ठियां निकाल रहा था और मुझे इतनी लंबी जम्भाई आई कि रोके नहीं रुकी। वह देखता ही रह गया। चिट्ठियों का बंडल बनाकर जल्दी जल्दी चलता बना वह, लेकिन यह लेटर बॉक्स, इसे नहीं बोरियत होती है एक जगह बैठे बैठे। मैं कहता हूँ चार चिट्ठियां मन बहलाने के लिए पढ़ भी ली तो क्या हो गया। तो इस तरह से लेटर बॉक्स कह रहा है क्या हुआ, मैं चार चिट्ठियां अगर मन बहलाने के लिए पढ़ लिया तो इसमें क्या हो गया। पेड़ कह रहा है लेकिन चिट्ठी जिसे लिखी गई हो लाल ताऊ उसे ही पढ़नी चाहिए, वह प्राइवेट होती है, प्राइवेट। लेटर बॉक्स कह रहा है मैं कहाँ किसी की चिट्ठी पास रख लेता हूँ, जिसकी होती है उसे मिल ही जाती है, किसी की गुप्त बातें मैं कब बाहर निकलने देता हूँ, वह मुझ तक ही रहती है, इसलिए तो मुझे अपना बहुत महत्व लगता है। तो लेटर बॉक्स कह रहा है <clears throat> जो भी बातें होती है उसको मैं मन में ही रखता हूँ, किसी को कहता नहीं हूँ। अब पेड़ कह रहा है कोई आ रहा है लगता है।
सब चुप हो जाते हैं। पोस्टर पर बनी नाचने वाली का संतुलन फिर से बिगड़ता है, मतलब हवा जो चलती है तो पोस्टर बिगड़ जाता है, फिर पहले की तरह स्थिर और स्तब्ध हो जाती है। तेज हवा की भनभनाहट, भिखारी जैसा एक आदमी आता है, उसके कंधे पर सोई हुई एक लड़की है। तो देखिए यहाँ पर लड़की को लेकर वह दुष्ट व्यक्ति जो है आ रहा है। अब आदमी बोल रहा है, मैं बच्चे उठाने वाला हूँ, दूसरा कोई काम करने की मेरी इच्छा नहीं होती। अभी थोड़ी देर पहले घर से यह लड़की उठाई मैंने, गहरी नींद सो रही थी, अब तक उठी नहीं है, उठेगी भी नहीं। मैंने इसे थोड़ी बेहोशी की दवाई जो दी है, अब मुझे लगी है भूख। तो देखिए यहाँ पर आदमी आ गया है बच्चे को चुरा कर, और वह अपनी मन की बात को कह रहा है कि किस तरह से गहरी नींद में लड़की सो रही थी तो उसको बेहोशी की दवा पिलाकर वह ले आया है। अब वह कह रहा है कि अब मुझे भूख लगी है, दिन भर कुछ खाने का वक्त ही नहीं मिल मिला, मतलब समय नहीं मिला खाने के लिए, पेट में जैसे चूहे दौड़ रहे हों। तो ऐसा किया जाए, इसे यहीं लेटाकर अपने जरा कुछ खाने की तलाश करें, देखें कुछ मिल जाए तो। इतनी रात गए यहाँ इस वक्त, अब किसी का आना मुमकिन नहीं है। तो आदमी के मन में यह सब बातें चल रही है कि वह किस तरह से लड़की को चुरा कर लाया है, फिर उसको भूख लग गई है और भूख की तलाश में वह खाने के लिए इधर उधर जाना चाह रहा है और लड़की को वहाँ पर सुला दे रहा है ताकि किसी को पता नहीं चले। अब देखिए किस तरह से वो लड़की को कंधा पर लेकर आया है, लड़की को छुपा रहा है। लेटर बॉक्स पेड़ सब है यहाँ, खंबा, तो वहीं पे लड़की को लेटाएगा। पेड़ की ओट में लड़की को डाल देता है, पेड़ के नीचे क्या करता है, लड़की को रख देता है, उस पर अपना कोट फैला देता है और इधर उधर जरा चौकस होकर देखता है, फिर एक एक कदम सावधानी से रखता हुआ निकल जाता है। अब देखिए खंभा क्या कह रहा है, खंभा पेड़ से कह रहा है, मतलब पेड़ राजा, दाल में कुछ काला नजर आ रहा है। पेड़ कह रहा है वह जरूर बहुत बुरा आदमी है कोई, और यह लड़की तो छोटी सी है। अब लेटर बॉक्स कह रहा है वह उसे कहीं से उठाकर लाया है, मैंने सुना है। पेड़ कह रहा है कौवे को जगाते हुए, ए कौवे जाग ना जाग। अब <clears throat> कौवा बोल रहा है दिन हो गया। पेड़ कह रहा नहीं दिन नहीं हुआ, पर एक दुष्ट आदमी एक छोटी सी लड़की को कहीं से उठाकर ले आया है। चुप, वो आदमी इस वक्त यहाँ नहीं है, वो लड़की उठ जाएगी तो चिल्लाएगी। तो देखिए किस तरह से पेड़ जो है कौवे को जगाता है। कौवा बोलता है आलस से उठते हुए, आंखों पर एक चुल्लू पानी डालकर अभी आया जाता है। खंभा कहता है भयंकर, बहुत भयंकर। पेड़ कह रहा है झुककर लड़की को देखकर, बच्ची बहुत प्यारी है, कौन जाने किसकी है। लेटर बॉक्स कह कह रहा है मुड़कर देखते हुए, नास पीटे।
मतलब दुष्ट व्यक्ति ने सोई हुई को उठा लिया कहीं से, चील जैसे चूहे उठा लेता है वैसे। खंबा कह रहा है, मैं भी देखना चाहता हूँ उसे, पर मुझसे झुका नहीं जाता। लाल ताऊ अभी भी सो रही है क्या वो? लेटर बॉक्स कह रहा है, हाँ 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 खंबे महाराज। कौवा कह रहा है आकर, कौन उठा लाया, किस किसे बोलो अब? पेड़ बोल रहा है, इसे इस छोटी लड़की को एक दुष्ट आदमी उठा लाया है। कौवा देखकर, अच्छा यह लड़की, और वह दुष्ट आदमी कहाँ है इसे उठाकर लाने वाला? खंबा कह रहा है, वह जरा गया है खाने की तलाश में, भूख लगी थी उसे। लेटर बॉक्स कह रहा है, थोड़ी ही देर में आ जाएगा नास पीटा, मतलब वह दुष्ट आदमी। और यह खिलौने सी बच्ची, गला रुंध जाता है, मतलब बहुत ही मतलब उसको कष्ट हो रहा है। नहीं नहीं, ऐसी कल्पना भी नहीं की जा सकती, कौन जाने क्या होगा इस बच्ची का। कौवा बोल रहा है, हाँ सच, आजकल कुछ दुष्ट लोग बच्चों को उठा ले जाते हैं, मैं तो घूमता रहता हूँ ना, ऐसा होते देखा है। पेड़ बोल रहा है, मैं बताऊं, अपन यह काम नहीं होने देंगे। लेटर बॉक्स कह रहा है, पर मैं कहता हूँ यह होगा कैसे? अब खंभा खंभा कह रहा है, होगा कैसे मतलब? उस दुष्ट को मजे से इस बच्ची को उठा ले जाने दे। कौवा, वह दुष्ट है कौन? पहले उसे नजर तो आन, आने दीजिए। लेटर बॉक्स कह रहा है, मैंने देखा है नास पीटे को, अच्छी तरह करीब से देखा है, बहुत ही दुष्ट लगा मुझे तो। कैसी नजर थी उसकी, घड़ी भर को तो मुझे लगा कहीं यह मुझे ही ना उठा ले जाए। कौवा बोल रहा है, ताऊ आपको? खो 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 करके हंसता है। छोटी लड़की अब तक कुछ जाग चुकी है, अधखुली आंखों से सामने देखती है, पेड़, खंभा, लेटर बॉक्स और कौवा एक दूसरे से बातें कर रहे हैं। लेटर बॉक्स, इतना मुंह फाड़ कर हंसने की क्या बात है इसमें? खंभा, उसकी वह गंदी नजर यहाँ से मुझे भी खूब अच्छी तरह दिखाई दे रही थी। पेड़, छोटे बच्चों को उठाने से ज्यादा बुरा काम और क्या हो सकता है। लड़की उठकर बैठ जाती है, स्वप्न देखने जैसी भाव मुद्रा में। तो लड़की जो उठती है तो उसको ऐसा लग रहा है जैसे कोई सपना सपना देखते समय जग जाते हो, तो इसी तरह वह जग जाती है। लेटर बॉक्स कह रहा है, कैसा मन होता है नासपीटों का, उनका वहीं जाने, उनका वहीं जाने। कौवा, ताऊ एक जगह बैठ बैठे रहकर यह कैसे जान सकोगे? उसके लिए तो मेरी तरह रोज चारों दिशाओं में गश्त लगाने पड़ेगी, तब जान पाओगे यह सब। पेड़ कह रहा है, काफी समझदार है तुम। अरे यह हम हमसे कैसे हो सकेगा? लड़की स्वप्न देखती हुई सी खड़ी है। अब लड़की को ऐसा लग रहा है कि सब कुछ स्वप्न में हो रहा है। लड़की बोल रही है, क्या?
ये सब बोल रहे हैं? लेटर बॉक्स, बिजली का खंभा, यह पेड़, कौवा। कौवा सबको इशारा करता है, तभी सब एकदम चुप, स्तब्ध हो जाते हैं। लड़की इन सब के पास जाकर खड़ी हो जाती है, अच्छी तरह सबको देखती है, पर सभी निर्जीव लगते हैं। तो लड़की वहां देखती है, अरे यह तो निर्जीव है, यह कैसे बोल रहा है आपस में। लड़की, ये तो ठीक लग रहे हैं, फिर मुझे जो दिखाई दिया वह सपना था या कुछ और। फिर गौर से देखती है, सभी निस्तब्ध, मतलब सब चुप है। कौन बोल रहा था, कौन गप्पे मार रहा था? सभी चुप। कौन बातें कर रहा था? मुझे मुझे डर लग रहा है, मैं कहाँ हूँ? अब लड़की कह रही है, यह सब क्या है? मेरा घर कहाँ है? मेरे पापा कहाँ हैं? मम्मी कहाँ हैं? कहाँ हूँ मैं? मुझे मुझे डर लग रहा है, बहुत डर लग रहा है। कैसा अंधेरा है चारों तरफ, रात है, सपना देख रही थी मैं, पर सब सच है। कोई तो बोलो ना, नहीं तो चीखूंगी, मैं चीखूंगी। सभी चुप, स्तब्ध। लड़की घबराकर एक कोने में अंग सिकोड़ कर बैठ जाती है, फिर अपना सिर घुटनों में डाल देती है। लड़की, मुझे डर लग रहा है, मुझे डर लग रहा है। लेटर बॉक्स कर रहा है पेड़ से, अब मुझसे चुप नहीं रहा जाता, बहुत घबरा गई है। आगे सरक कर बच्ची, घबरा मत। अब लेटर बॉक्स जो है आगे सरक जाता है, उसके पास पहुंचकर बोलता है, घबराओ मत। लड़की पहले ऊपर देखती है, फिर सामने। कौन? लेटर बॉक्स, मैं हूँ लेटर बॉक्स। लड़की, तुम तुम बोलते हो? लेटर बॉक्स, हाँ। मेरे मुंह नहीं है क्या? लड़की, तुम चलते भी हो? लेटर बॉक्स, हाँ, आदमियों को देख देख कर। लड़की कहती है, सच? लेटर बॉक्स, इसमें क्या है, थोड़ा चलकर दिखाता है, पर तू घबरा मत। लड़की एकदम खिलखिलाकर हंसती है, मजा। लेटर बॉक्स बोलता है, चलता भी है? लेटर बॉक्स खुश होकर, वैसे मैं थोड़ा सा गा भी लेता हूँ, कुछ भजन वगैरह। लड़की, सच? लेटर बॉक्स भजन की एक लाइन गाता है। हूँ। लड़की, तुम मजेदार हो, बहुत बहुत अच्छे हो। लेटर बॉक्स, पर मैं बहुत लाल हूँ, नासपीटों के पास जैसे दूसरा रंग ही नहीं था, लाल रंग पोत दिया मुझ पर। लड़की, लेटर बॉक्स तुम सच्ची बहुत अच्छे हो, पर मुझे ना अभी भी बिल्कुल सच नहीं लग रहा है, सपना लग रहा है, सपना। लेटर बॉक्स, कभी ना देखी हो ऐसी चीज देख लो, यूं ही लगता है। तू रहती कहाँ है? लड़की, मैं अपने घर में रहती हूँ। लेटर बॉक्स, बहुत अच्छे, हर किसी को अपने घर ही रहना चाहिए, पर तेरा यह घर कहाँ है? लड़की, हाँ हाँ, घर हमारी गली में है। लेटर बॉक्स, हम जैसे अपने घरों में रहते हैं वैसे ही घर भी गली में हो तो अच्छा रहता है, पर यह गली कहाँ है?
तो लड़की कह रही है सड़क पर। आसान तो है मिलनी, हमारी गली एक बड़ी सड़क पर है। हाँ, उस सड़क पर ना आदमी ही आदमी आते जाते रहते हैं। लेटर बॉक्स, यह तो अच्छा ही है कि हम घरों में हो, घर गली में और गलियां सड़कों पर, और सड़कों पर बहुत से लोग हो, इससे चोरी वोरी भी कम होती है। पर तुम्हारी इस सड़क का नाम क्या है? लड़की, नाम हमारे घर वाली सड़क। लेटर बॉक्स, अरे वह तो बहुत तुम्हारा दिया हुआ नाम है ना, जैसे मुझे सबने नाम दिया है लाल ताऊ, पर मेरा असली नाम तो लेटर बॉक्स है। लड़की, ये सब कौन? ये सब यानी कौन? यहाँ तो कोई नहीं है। लेटर बॉक्स हड़बड़ा कर है, नहीं नहीं यहाँ तो कोई नहीं, मैं वैसे बता रहा था तुझे, कोई मुझे ऐसे कहे तो। पेड़, खंभा, कौवा सभी ठंडी लंबी सांसें लेते हैं। लेटर बॉक्स, तो तेरी उस सड़क का लोगों का दिया हुआ नाम क्या है? लड़की, मुझे नहीं पता, सभी उसे सड़क कहते हैं। सच, कोई कोई रोड भी कहता है, रोड। लेटर बॉक्स पेट से लिफाफे निकाल कर दिखाते हुए, यह देख, इस पर जैसे पता लिखा हुआ है वैसा पता नहीं है तेरा। लड़की, मुझे नहीं पता, सच्ची मुझे नहीं पता। खंभा बीच में ही कमाल है। लड़की आश्चर्य से खंभे की तरफ देखती है, वह चुप। लड़की, कौन बोल रहा है कमाल है? उम, कौन? लेटर बॉक्स खंभा जीभ काट कर, नहीं नहीं यूं ही लगा है मुझे, यूं ही। लड़की, मुझे सुनाई दिया है वहां से ऊपर से। पेड़, हाँ एकदम मुंह पर टहनी रखता है। लड़की, देखो वहां से, वहां से आई है आवाज, जरूर आई है, उस पेड़ पर से आई है। कौवा, मैंने नहीं की, चोंच दबाकर रखता है। लड़की, कौन बोला यह? कौन? कौवा। खंभा, गधा है अभी। पेड़, जब ना बोलना हो तो जरूर। पोस्टर पर बनी नाचने वाली का संतुलन पुनः बिगड़ जाता है, मतलब हवा में बिगड़ जाता है, पर वह फिर से अपने पांव टिकाती है। घुंघरुओं की आवाज। लड़की, ओ देखो देखो कोई नाच रहा है। सभी एकटक देखते रहते हैं। क्या है यह? क्या है? कौन बोलता है? कौन नाच रहा है? कौन? लेटर बॉक्स प्यार से, देख तू बिल्कुल घबरा मत, हम ही बोल रहे हैं, हम ही नाच रहे हैं, चल रहे हैं, गा भी रहे हैं। लड़की, हम ही मतलब कौन? बताओ ना, जल्दी बताओ। लेटर बॉक्स, हम ही यानी हम ही, मैं लेटर बॉक्स, यह पेड़, वह बिजली का खंभा, यह कौवा भी, वह सिनेमा का पोस्टर। लड़की, कसम से?
लेटर बॉक्स, कसम से, बस इंसानों के सामने हम नहीं करते यह सब। इंसानों को ऐसा दिखाई देता है कि भूत करते हैं यह यह सब तो घबरा जाते हैं। इसलिए यह जब हम अकेले होते हैं तब बोलते चलते हैं, नाचते हैं। नाचने वाली का संतुलन पुनः बिगड़ता है। घुंघरुओं की आवाज़ वह फिर पहले की स्थिति में आती है। लड़की, मजे हैं, खूब खूब मजे हैं। अपने इर्द गिर्द सबको देखती है। लेटर बॉक्स, अब मुझे यहाँ डर नहीं लगता, जरा भी नहीं डर लगता। खंभा, पेड़, कौवा, शाबाश। लड़की हैरान होती है, फिर ताली बजाकर खिलखिलाकर हंसती है। लड़की, सब चलकर पहले मेरे पास आओ। सभी पहले हिच हिचकिचाते हैं, आओ न पास, नहीं तो मैं नहीं बोलूँगी, जाओ। सब बारी बारी से पास आते हैं, बैठो। सब बैठ जाते हैं, सिर्फ खंभा सीधा खड़ा है। खंभे खंभे नीचे बैठो, वह अभी भी खड़ा है। बैठो ना, देखो, नहीं तो मैं रोऊँगी। लेटर बॉक्स, अरे मैं बताता हूँ तुझे, उससे बिल्कुल बैठा नहीं जाता। लड़की, क्यों? पेड़, क्योंकि जब से वह यहाँ खड़ा किया गया है तब से कभी बिल्कुल बैठा ही नहीं। लड़की व्याकुल होकर, अरे मतलब यह बेचारा लगातार खड़ा ही रहता है, टीचर से जैसे सजा मिलती हो। खंभा स्वीकृति सूचक गर्दन हिलाता है, मतलब हाँ कहता है। फिर तो चलो हम सब मिलकर इसे बिठाते हैं। हाँ चलो। सब मिलकर बड़े यत्न से खंभे को बिठाते हैं। बैठने में उसे बहुत तकलीफ होती है, लेकिन बाद में बैठ जाता है। लड़की ताली बजाती है। एक लड़का बैठ गया, बैठ गया जी, एक लंबा लड़का बैठ गया। खंभा जरा सुख महसूस करते हुए, बहुत अच्छा लग रहा है बैठकर। सच सच बताऊं, हम खड़े रह, रहते हैं ना तब बैठने का सपना देखते हैं। सपने में भी बैठना कितना अच्छा लगता है। लड़की, मुझे भी वैसा ही लग रहा है। मैं यहाँ कैसे आ गई मुझे बिल्कुल भी पता नहीं। फिर मैंने देखा था जीभ काटता है। हाँ मैंने नहीं देखा, मैं यह कह रहा था। लड़की, यह यह लड़का जो जी में आए बोल देता है, तुम्हें जीरो नंबर। पेड़ खंभे को आंख मारकर, चलो ठीक, जीरो तो जीरो सही। लड़की, ऐ हम अब खेलें? हाँ। पोस्टर पर बनी नाचने वाली का संतुलन फिर खोता है। घुंघरुओं की आवाज, मजा। एक लड़की बार बार गिर रही है, गिर रही है। जरा सोच कर, ए मैं तुम्हें नाच करके दिखाऊं? हाँ मेरी मम्मी ने सिखाया है मुझे, दिखाऊं करके। सभी, हाँ हाँ दिखाओ ना, वाह।
लड़की नाच करने लगती है। पेड़ खंभे से धीरे से, थोड़ी देर में वह भी आ जाएगा। खंभा कौन? पेड़ वह, वही दुष्ट आदमी, वह बच्चे उठाने वाला। खंभा सचमुच? कौए से, उसके आने का वक्त हो गया। कौआ किस, किसके? खंभा हूँ, उस बच्चे उठाने वाले का, उसे अभी ले आएगा वह। तो देखिए यहाँ पर खंभे हैं, बच्चे, पेड़ हैं, लेटर बॉक्स हैं और छोटी सी बच्ची है जिसको दुष्ट आदमी ने चुरा लिया है। लेटर बॉक्स, बाप रे, तब फिर? पेड़, क्या किया जाए? खंभा, कुछ तो करना ही पड़ेगा। पेड़, लेकिन क्या करें? क्या? पोस्टर पर बनी नाचने वाली आती है, लड़की और वह दोनों मिलकर नाचने लगती है। सभी दाद देते हैं। नाच खूब रंगों में आता है, खूब रंग में आता है, सभी भाग लेते हैं, पर बीच में ही एक दूसरे के कान में कुछ फुसफुसाते हैं, पुनः नाचते हैं, दाद देते हैं। तभी वह दुष्ट आदमी आता है। देखते ही सब निस्तब्ध, मतलब चुप हो जाते हैं। नाचने वाली पोस्टर के बीच जा खड़ी होती है। सभी अपनी अपनी जगह पर, और वह लड़की घबराकर पेड़ के पीछे दुबक जाती है। आदमी मूछों पर हाथ फेर कर डकार लेता है, मतलब वह खा कर आया है, वाह पेट भर खा लिया, अब आगे चला जाए। लड़की जहाँ सो रही थी वहाँ देखता है, फिर कोट ही, ही वहाँ दिखाई पड़ता है। उसका चेहरा बदलता है। कहाँ गई, कहाँ गई, कहाँ वह छोकरी? मैं छोड़ूंगा नहीं उसे, अभी पकड़ के लाता हूँ, मुझे चकमा देती है। और वह क्या करता है, ढूंढने लगता है। पेड़, खंभा, लेटर बॉक्स, पोस्टर, इन सब के बीचों बीच लपक झपक कर लड़की बचने का प्रयास करती है और वह दुष्ट आदमी पीछे पीछे होते होते सभी वस्तुएं सरकते सरकते उसके रास्ते में आने लगते हैं। उस छोटी लड़की का संरक्षण, मतलब उसको बचाने के लिए सभी संरक्षण कर रहे हैं, मतलब बचा रहे हैं। धीरे धीरे इस सारे क्रम का वेग बढ़ने लगता है, जिसे ढोलक या तबले की ताल भी मिलती है। लड़की किसी भी तरह उस दुष्ट आदमी के हाथ नहीं लगती। तभी एकदम से कौवा चिल्लाता है। कौवा, भूत! पीछे पीछे पेड़, खंभा, लेटर बॉक्स नाचते हुए चिल्लाने लगते हैं। पेड़, खंभा, लेटर बॉक्स सब क्या कह रहा है, भूत भूत। तीनों और ज्यादा जोर जोर से चिल्लाने लगते हैं। इसी के साथ भूत भूत करता वह दुष्ट आदमी घबराकर भाग निकलता है। सभी पेट पर हाथ रखे जी भरकर हंसते हैं। खंभा, मजा आ गया। कौवा, खूब भद्द उड़ाई।
पेड़, क्यों उठाकर लाया था बच्ची को? बड़ा आया बच्चे चुरा कर भागने वाला। अच्छी खातिर की उसकी। लेटर बॉक्स, अच्छी नाक कटी दुष्ट की। खंभा, अरे पर वो कहाँ है? कौआ, वो कौन? पेड़, कौआ कौन? खंभा, वो छोटी लड़की अपनी। लेटर बॉक्स, अरे अरे वो वो वहाँ गई, कहाँ गई? पेड़, कौन? कौआ, देखो, देखते हैं, इधर उधर देखते हैं, पर लड़की का कहीं पता नहीं, सभी चिंताग्रस्त है। खंभा, कहाँ गई, कहाँ? कौआ, यही तो थी। पेड़, कहीं नहीं मिल रही। लेटर बॉक्स उठा कर तो नहीं ले गया बच्ची को बदमाश। फिर से ढूंढते हैं, लड़की नहीं मिलती, सभी घबराए हुए हैं। पोस्टर पर बनी नाचने वाली भी जहाँ की तहाँ उसी भंगिमा में बैठी है। कौआ निराश, नहीं भाई, कहीं दिखाई नहीं देती। पेड़, मुझे तो लगता है बहुत करके वहीं ले गया होगा उसे। लेटर बॉक्स, कितनी प्यारी बच्ची थी रे, कितनी प्यारी। खंभा, और स्वभाव कितना अच्छा था उसका। सभी शोकग्रस्त बैठे हैं, मतलब सभी चिंता में बैठे हैं कि लड़की कहाँ चली गई। तभी नाचने वाली की पीछे से लड़की धीरे से झांकती है। लड़की शरारत से, मैं यहाँ हूँ, मुझे पकड़ो। सभी आनंदित होकर इधर उधर देखने लगते हैं, उसे पकड़ने दौड़ते हैं। वह पकड़ में नहीं आती, सबको भगाती रहती है। सब थक जाते हैं, आखिर कौआ उसे पकड़ता है। कौआ धप से, कैसे पकड़ ली? लड़की, पर पहले कैसे घबराए थे सब। आहा मजा मजा। ताली बजती है। पोस्टर पर बनी नाचने वाली भी ताली बजाती है। लड़की थक कर बैठ जाती है। खूब मजा आया, मुझे जरा सांस लेने दो अब। ए, पर मैं बहुत घबरा गई थी उस दुष्ट आदमी से, तुम्ही ने बचा लिया मुझे। आहा, मुझे बहुत नींद आ रही है, थक गई मैं। लेटती है, बहुत थक गई, मुझे उठा देना। हाँ, फिर हम मजा करेंगे। बहुत थक गई, मुझे उठा देना। हाँ, फिर हम मजा करेंगे। गहरी नींद सो जाती है। सब उसे देखते हुए खड़े हैं प्यार से। कौआ, सो गई बच्ची। पेड़, थक गई थी ना बहुत, तभी झट से सो गई। लेटर बॉक्स लड़की को प्रेम से थप थपता थपथपाने लगता है। कौआ उसके पैर दबाता है। खंभा, थोड़ी देर बाद सुबह हो जाएगी। पेड़, तब यह कहाँ जाएगी? लेटर बॉक्स, उसे अपने घर का पता ठिकाना ही नहीं मालूम, अपनी गली का नाम तक नहीं बता सकती वह। बेचारी को अपने पापा का नाम भी नहीं मालूम, छोटी है अभी। खंभा, तो इसका क्या होगा, कहाँ जाएगी यह? लेटर बॉक्स, सचमुच रे, कहाँ जाएगी? कौआ, मैं बताऊं? सभी, क्या?
कौवा, हम सब मिलकर कुछ करें तो इसको पापा से मिलवा सकते हैं। सभी उठकर, कैसे? कौवा, आसान है, सुबह जब हो जाए पेड़ राजा तो आप अपनी घनी घनी छाया उस पर किए रहें, वह आराम से देर तक सोती रहेंगी। और खंभे महाराज, आप जरा टेढ़े होकर खड़े रहिए। खंभा, इससे क्या होगा? कौवा, पुलिस को लगेगा एक्सीडेंट हो गया है और यहाँ आएगी और हमारी इस छोटी सहेली को देखेगी, वो लगाएगी इसके घर का पता। पुलिस सबके घर का पता मालूम करती है, खोए हुए बच्चों को उनके घर पहुंचाती है। खंभा, रहूंगा मैं, आरा खड़ा रहूंगा, पर मान लो पुलिस नहीं आई तो? कौवा, मैं बराबर यहाँ जोर जोर से काव काव करता रहूंगा, लोगों का ध्यान इधर उधर खींचूंगा, उनकी चीजें अपनी चोंच से उठा उठा कर लाता जाऊंगा। तो इस तरह से कौवा बोल रहा है कि मैं जोर जोर से काव काव करूंगा। लेटर बॉक्स पर तब भी कोई नहीं आया तो? कौवा, तो आपको एक काम करना होगा लाल ताऊ। लेटर बॉक्स, जरूर करूंगा, अपनी अच्छी गुड़िया के लिए तो कुछ भी करूंगा। एक बार घर पहुंचा दिया कि सब ठीक हो गया समझो, क्या करूं बता। कौवा, आपको लिखना पढ़ना आता है ना? कान में बात करने लगता है। तभी पोस्टर पर बनी नाचने वाली गिर पड़ती है। घुंघरुओं की आवाज़ पुनः जैसे तैसे वह अपनी पहले जैसी भंगिमा बनाकर खड़ी होती है। लेटर बॉक्स बीच में ही कौवे से, उससे क्या होगा? कौवा उसके कान में और कुछ कहता है। लेटर बॉक्स स्वीकृति में गर्दन हिलाता है, मतलब हाँ कहता है। अंधेरा, कुछ देर बाद उजाला होता है, सुबह होती है। खंभा अपनी जगह पर टेढ़ा होकर खड़ा है। पेड़ सोई हुई लड़की पर झुककर अपनी छाया किए हुए है। तो जैसा ये लोग प्लानिंग किए थे तो उसी तरह से हो रहा है। कौवे काव काव जोर जोर से कर कर सुनाई, उसका आवाज़ चारों तरफ सुनाई दे रही है। और सिनेमा के पोस्टर पर बड़े बड़े अक्षरों में लिखा है, papa kho gaye. पोस्टर पर बनी नाचने वाली की इससे मेल खाने वाली भंगिमा। लेटर बॉक्स धीरे से सरकता हुआ प्रेक्षकों की ओर आता है। लेटर बॉक्स, लालताऊ बोल रहा हूँ, आप में से किसी को अगर हमारी इस प्यारी सी बच्ची के पापा मिल जाएं तो उन्हें जितनी जल्दी हो सके यहाँ ले आइएगा। और पर्दा गिरता है। देखिए विजय तेंदुलकर जी लिखे हैं इसको। तो बच्चों, आशा है आप लोगों को सारा पाठ अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। देखिए किस तरह से निर्जीव वस्तु जो है, पेड़, लेटर बॉक्स, कौवा और जो है सभी मिलकर, बिजली का खंभा, सभी मिलकर किस तरह से बच्चों बच्चे छोटी सी बच्ची को बचाते हैं। बहुत ही सुंदर जो है नाटक है। तो बच्चों, आशा है आप लोगों को सारा पाठ अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा और एग्जाम के लिए तैयार कर लीजिएगा। और बच्चों, आप मेरे चैनल devz nagri को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और सब्सक्राइब के बगल में बेल आइकन बटन है उसे क्लिक कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा, कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा कि आपको यह पाठ कैसा लगा। नए पाठ के साथ फिर मैं मिलूंगी बच्चों। धन्यवाद।